एक कोस्चन में क्या बोलता है कि अच्छे भी डाउट ग्रूप में आया है वाटसप का कि अरविन जो है एक डिजॉनेस्ट मिल्कमेन है वो क्या बोलता है कि देखो कितने दयालू है हम 10% के लॉस पे बेच रहे हैं लेकिन वो पानी मिला के देता है और उसके बाद उसे 20% का बेचने वाले हैं मतलब कि इसका मल्टिप्लाइंग फेक्टर क्या होगा नाइन बाइट टेल यह यह बोला कि देखो 10 के माल को 9 में बेच रहे हैं कोई बात नहीं फाइनली उसे 20% का प्रॉफिट होने वाला है इसका मतलब ओवर ओल पांच के माल को 6 में बेचेगा बीच में जरूर कुछ कांड हुआ होगा आंसर है वाटर मिलाया भाई कांड तो हुआ है तो इस वाटर के करन तो उसे प्रॉफिट हुआ होगा माल लेते हैं प्रॉफिट होने के बाद जो मल्टिप्लाइंग फेक्टर हुआ है एमेफ तो पहले बोला कि 9 बाई 10 से लॉस हुआ लेकिन पानी मिलाने के करन उसे जो मल्टिप्लाइंग फेक्टर एमेफ के करन प्रॉफिट हुआ यह सब मिलके 6 x 5 हो गया है 5, 2 x 10, 3 x 6, 3 x 9 तो जो मल्टिप्लाइंग फेक्टर हो कितना आगया है 4 x 3 इसका मतलब क्या है मतलब तो आप समझ रहे हैं यह जो 3 है यह ओरिजिनल या फिर कॉस्ट प्राइस होता है कॉस्ट प्राइस उसका क्या होगा मिलक ही होगा न जो ऊपर आया है वो प्राफिट या लॉस के बाद जो सेलिंग वाला टर्म होता है वो होता है तो यह तो मिक्चर हो जाएगा क्योंकि दूद में पानी मिलाने के बाद उससे मिक्चर बना कितना मिक्चर मिलाया है तो बुलेंगे कि एक क्योंकि तीन मिलक था चार मिक्चर ह तो percentage of water कितना होगा, percentage of water की बात करें, एक पानी है 4 में, गुना का 100 आंसर आगया, 25%, उमीद ये चीजे आप समझ पाए होगे, तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो, तो वीडियो को लाइक करना ना भूले, और चैनल पे नए हैं, तो चैनल फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, एक नए solution के साथ, और एक नए concept के साथ,